Hello everyone, welcome to my YouTube channel Universe is Unique. आप सभी का मेरे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। आज है Monday September 4, 2023। English vocabulary series में word of the day is demise. Demise, D E M I S E. Demise का Meaning होता है मृत्यु या किसी भी चीज़ का समापन, यानी किसी भी कोई भी चीज़ है या इंसान है तो उसकी एक लाइफ होती है, तो उसकी लाइफ जब ख़त्म हो जाती है, end हो जाती है, तो उसको कहते हैं demise. मान लीजिए कि एक पर्सन है, उसने अपनी ज़िंदगी जी ली, अब उसकी जब death हो जाती है तो उसकी लाइफ की end, लाइफ end हो गई, ख़त्म हो गई। इसी तरीके से एक दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं किसी चीज़ का, वस्तु का। मान लीजिए आप अपने घर में कोई पंखा या कूलर लेके आए तो उसकी भी एक लाइफ होती है कि इतने ही साल तक चलेगा, उसके बाद वो भी ख़त्म हो जाता है, ख़राब हो जाता है, उसका कोई इस्तेमाल नहीं होता। तो demise के दो Meaning हो सकते हैं, किसी चीज़ के लिए यूज़ किया जा सकता है मतलब, और किसी पर्सन की death, मृत्यु के लिए भी ये वर्ड यूज़ होता है। मतलब कोई भी ऐसी चीज़ जिसकी लाइफ की end टाइम हो गया है, ख़त्म हो रही है, end टाइम को कहते हैं demise. The end और फेलियर ऑफ समथिंग, यानी कि किसी भी चीज़ का अंत और failure of something. The death of a person, किसी भी पर्सन की मृत्यु। The time when something ends, यानी कि वो समय जब कुछ ख़त्म हो जाता है। मृत्यु, गिर जाना, पतन, विलुप्त होना, यानी किसी पर्सन की मृत्यु हो गई। मान लीजिए कोई कंपनी चली आ रही थी काफ़ी समय से, उसका बिजनेस बिल्कुल डाउन हो गया, बिल्कुल प्रॉफिट नहीं कर रही थी, बिल्कुल लॉस में चली गई, तो उस कंपनी का क्या हो गया, end हो गया, demise हो गया, demise हो गई उस कंपनी का, end हो गया। किसी व्यक्ति का निधन या किसी चीज़ का समापन, यानी कि किसी भी इंसान का निधन या किसी भी चीज़ का जब ख़त्म हो जाती है तो उसको कहते हैं demise. सो demise का जो है वो बहुत ही एक सिंपल सा, सरल सा Meaning है कि किसी भी चीज़ का या किसी इंसान का जब ख़त्म, यानी कि एक end टाइम आता है, जब पर्सन का end टाइम आता है तो उसे death कहते हैं, मृत्यु। और जब किसी चीज़ का end टाइम आता है तो उसे भी कहेंगे demise, समापन। इन दोनों चीज़ों के लिए ये वर्ड यूज़ कर, किया जा सकता है। सो ये है demise का Meaning. Now we move on to the synonyms and antonyms of demise. Synonyms का Meaning होता है सिमिलर Meaning words.
So synonyms of demise are death, end, termination, collapse, departure, downfall, failure और extinction. Now we will talk about the antonyms. Antonyms का Meaning होता है opposite words. So antonyms of demise are, अब demise का क्या Meaning है? end होना, ख़त्म, मृत्यु। तो उसका ऑपोजिट क्या होगा? Starting, beginning, life. So antonyms of demise are birth, existence, life, creation, rise, commencement, start, beginning और ओपनिंग। सो ये हैं synonyms और antonyms of English vocabulary word demise. Now we will talk about the example sentences. Sentence number 1 is this loss led to the demise of the business. यानी कि ये जो नुकसान हुआ है, लॉस हुआ है, इसकी वजह से बिजनेस का जो है demise हो गया है, ख़त्म हो गया है बिजनेस, समापन, एक तरीके से बिजनेस की समाप्ति हो चुकी है, बिजनेस ख़त्म हो चुका है, end हो चुका है बिजनेस का, अब वो बिजनेस नहीं चल पाएगा इस नुकसान की वजह से। Second sentence is since Jim was so young everyone was stunned by his heart attack and sudden demise. इसका Meaning है क्योंकि जिम जो है पर्सन वो बहुत ही यंग था, जवान था, इसलिए एवरीवन वॉज स्टन्ड मतलब सब लोग बहुत शॉक्ड थे उसकी हार्ट अटैक की वजह से जो अचानक मृत्यु हो गई। क्योंकि कोई भी जवान यंग पर्सन होगा और हमें अचानक सुनने को मिले कि उसकी death हो गई है बाय हार्ट अटैक, तो काफ़ी शॉक लगता है। So since Jim was so young everyone was stunned by his heart attack and sudden demise. इस सेंटेंस में demise का Meaning एक पर्सन की मृत्यु के बारे में कहा गया है और फर्स्ट सेंटेंस में किसी बिजनेस के end के, फेलियर के बारे में यूज़ किया गया था। Now third sentence is online newspapers और news websites are causing the demise of the traditional newspaper. यानी जो ऑनलाइन वेबसाइट्स हो गई हैं, न्यूज़पेपर्स हम ऑनलाइन रीड कर लेते हैं, उनकी वजह से जो ट्रेडिशनल न्यूज़पेपर्स हैं उनका जो है demise हो रही है, एक तरीके से पतन हो रहा है, विलुप्त होते जा रहे हैं, धीरे धीरे ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे।
और इससे पहले भी बहुत सारी ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जो कि टेक्नोलॉजी की वजह से बंद हो चुकी हैं। जैसे एग्जांपल ले तो टॉर्च और टेबल लाइट्स, लैम्प्स की वजह से जो मिट्टी का तेल डाल के जो लैम्प जलाते थे लोग, वो लुप्त हो गए बिल्कुल। उनका अब कोई भी यूज़ नहीं करता है। उनकी फैक्ट्री, इंडस्ट्री जो थी वो बिल्कुल demise हो गई थी, वो इंडस्ट्री, उसका समापन हो गया था, ख़त्म हो गई थी वो industry because of the invention of torches and lights. तो लोगों ने लैम्प्स जलाना छोड़ दिया। So this is the whole description of English vocabulary word demise, which means the end or failure of something, the death of a person, the time when something ends. मृत्यु या भी किसी भी चीज़ का समापन। These are the synonyms, antonyms and example sentences. In order to learn daily English vocabulary, please subscribe to my channel Universe is Unique and press the bell icon for upcoming videos. This is the end of my video. Thank you so much for watching.